हेलो डिफेंस लवर्स, आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। अब भारत की प्राइवेट कंपनी बनाएगी DRDO द्वारा डिजाइन किए गए 10 lakh modern hand grenade. Laser guided ATGM के साथ एक स्वदेशी अल्ट्रालाइट होविट्जर का भी किया गया है सफल परीक्षण। 114 फाइटर्स वाली MMRCA 2.0 deal को लेकर इंडियन एयरफोर्स की तरफ से आया है एक नया अपडेट। औपचारिक रूप से इंडक्ट किए जाने से पहले अगले महीने Nirbhay मिसाइल का किया जा सकता है एक और परीक्षण। और इंडियन आर्मी में धर्म के आधार पर अंतर पैदा करने की कोशिश में पाकिस्तान ने सोशल मीडिया पर फैलाई फेक न्यूज़। आज भारतीय रक्षा मंत्रालय की तरफ से इंडियन प्राइवेट इंडस्ट्री को करीब 10 लाख हैंड ग्रेनेड्स को सप्लाई करने का एक बड़ा ऑर्डर दिया गया है और ये इस तरह का पहला ऑर्डर है जो भारत की प्राइवेट सेक्टर कंपनी को दिया गया है। और ये कॉन्ट्रैक्ट जिस प्राइवेट सेक्टर कंपनी को मिला है उसका नाम है इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड, जिसके तहत ये कंपनी 2 सालों के टाइम पीरियड के अंदर 400 करोड़ रुपए की कीमत पर करीब 10 लाख मॉडर्न हैंड ग्रेनेड्स को सप्लाई करेगी। और जिन ग्रेनेड्स को ये इकोनॉमिक एक्सप्लोजिव लिमिटेड मैन्युफैक्चर करने वाली है वो कोई और नहीं बल्कि DRDO की टर्मिनल बैलिस्टिक रिसर्च लेबोरेटरी द्वारा स्वदेशी तौर पर डिजाइन किए गए मल्टी मोड हैंड ग्रेनेड्स हैं, जिन्हें शिवालिक ग्रेनेड का नाम भी दिया गया है, जो कि पूरी तरीके से भारत में ही डिजाइन हुए हैं और पूरी तरीके से ही भारत में मैन्युफैक्चर भी हो रहे हैं। और इस प्राइवेट सेक्टर कंपनी द्वारा सप्लाई किए जाने वाले ग्रेनेड से इंडियन फोर्सेज द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले पुराने डिजाइन के ग्रेनेड्स को रिप्लेस किया जाएगा, जो कि या तो किसी फॉरेन कंट्री से इंपोर्ट किए गए थे या फिर ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड द्वारा बनाए गए थे। और आप ये भी कह सकते हैं कि इस कॉन्ट्रैक्ट के साथ ऐसा पहली बार हो रहा है जब ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की एक सिंगल सोर्स को भी इस्तेमाल ना किए बगैर इंडियन आर्म फोर्सेज किसी प्राइवेट सेक्टर कंपनी द्वारा पूरी तरीके से बनाए गए एम्यूनिशन को खरीद रही है। और सोर्सेज का ये भी कहना है कि प्राइवेट सेक्टर कंपनी इन ग्रेनेड्स को जिस कीमत पर बना रही है वो कीमत ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड द्वारा प्रोड्यूस किए जाने वाले ग्रेनेड्स की तुलना में काफ़ी कम है। हालांकि DRDO ने अपने इस खास तरह के मल्टी मोड हैंड ग्रेनेड्स की जो टेक्नोलॉजी है वो 2016 में ही प्राइवेट सेक्टर कंपनी को ट्रांसफर की थी, लेकिन अब जाकर भारतीय रक्षा मंत्रालय की तरफ से औपचारिक रूप से प्राइवेट सेक्टर कंपनी को इन ग्रेनेड्स का बड़ा ऑर्डर मिला है। बाकी अगर आप DRDO के इस खास तरह के मल्टी मोड हैंड ग्रेनेड या फिर यूं कहें शिवालिक ग्रेनेड के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो इसके रिगार्डिंग हमने वीडियो पहले बनाई है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के आई बटन में मिल जाएगा। आज गुरुवार को अहमदनगर की केके रेंजेस पर एक बार फिर से laser guided anti tank guided missile का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है और आज का ये परीक्षण मेन बैटल टैंक अर्जुन से किया गया था। और आप सभी को ध्यान होगा कि पिछले महीने 22 सितंबर को भी इसी तरह का एक और परीक्षण हुआ था, लेकिन उस परीक्षण में अर्जुन मेन बैटल टैंक का नहीं बल्कि टैंक एक्स का इस्तेमाल किया गया था। और जैसे कि हमने आपको बताया था कि आने वाले कुछ दिनों में इसी laser guided anti tank guided missile को अर्जुन मेन बैटल टैंक से भी टेस्ट किया जाएगा और इसलिए आज का ये परीक्षण 22 सितंबर को किए गए परीक्षण का ही हिस्सा है। और जो ये laser guided anti tank guided missile test की गई है इसकी रेंज करीब 1.5 से 5 किलोमीटर तक है, जो कि एक्सप्लोजिव रिएक्टेड आर्मर के साथ आने वाले आर्मर्ड व्हीकल्स को भी डिस्ट्रॉय करने की कैपेबिलिटी रखती है। और इसे इस तरीके से विकसित किया गया है कि इसे मल्टीपल प्लेटफॉर्म से लॉन्च किया जा सकता है और फिलहाल वर्तमान समय में इसके टेक्निकल इवैल्यूएशन ट्रायल्स चल रहे हैं। और जबकि एक रिपोर्ट ये भी है कि जबलपुर के खमरिया में स्थित लॉन्ग प्रूफ रेंज में एक स्वदेशी तौर पर विकसित की गई 155 mm और 39 कैलिबर की अल्ट्रा Light howitzer गन का भी एक डेवलपमेंट लेवल का फायरिंग ट्रायल किया गया है। और ये जो गन है ये DRDO और भारत फोर्ज के टेक्निकल कोलैबोरेशन के तहत विकसित की जा रही है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक इस गन के प्रोटोटाइप के जो फायरिंग ट्रायल हैं वो पिछले 2 दिनों में आयोजित किए गए थे और इन 2 दिनों में इस गन के प्रोटोटाइप से 12-12 राउंड फायर किए गए थे, यानी कि फायरिंग ट्रायल के दौरान इससे टोटल 24 राउंड फायर किए गए हैं। और जैसा कि पहले के डिफेंस अपडेट में हमने आपको बताया था कि 1 अक्टूबर तक भारत के नए VVIP aircraft के भारत पहुंचने की उम्मीद है, तो अब आपको ये कंफर्म कर दें कि भारत का नया VVIP aircraft Boeing 777 आज भारत पहुंच चुका है, जिसमें कुछ ऐसी एडवांस टेक्नोलॉजीज इस्तेमाल हुई हैं जो अमेरिकन प्रेसिडेंट के एयरफोर्स वन एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होती हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक कि कल जो भारत और चीन के बीच डिप्लोमेटिक लेवल्स की बातचीत हुई थी, इस बातचीत के दौरान भारत की यूनियन टेरिटरी लद्दाख पर चीनी विदेश मंत्रालय के बयान को लेकर भी बातचीत की गई थी। और केवल इतना ही नहीं बल्कि कल की इस बातचीत में दोनों पक्षों ने कोर कमांडर्स लेवल की एक और मीटिंग को जल्द ही आयोजित करने के लिए भी सहमति दी है। बाकी इसके अलावा भारत की कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी यानी कि CCS की तरफ से इंडियन आर्मी के लिए एक सिक्योर कम्युनिकेशन नेटवर्क को एस्टेब्लिश करने वाले प्रोजेक्ट को मंजूरी दी गई है, जिसके तहत फॉरवर्ड एरियाज पर modern optical fibre cable links को भी स्थापित किया जाएगा। और इस प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी मिली है ITI को, जो कि इस योजना को करीब 7,796 करोड़ रुपए की कीमत पर इंप्लीमेंट करेगी। और रक्षा मंत्रालय का कहना है कि इस परियोजना के लिए जो एक नए army static switch communication network को स्थापित किया जाएगा वो डिफेंस फोर्सेस की ऑपरेशनल कैपेबिलिटी को बढ़ावा देने में काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित होगा। और जिस तरीके से वर्तमान समय में चीन के साथ सीमा पर ऑपरेशन सिचुएशंस बनी हुई हैं, ऐसी स्थिति में ये सिस्टम सबसे ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। और इस योजना में मिलिट्री कम्युनिकेशन सिस्टम को पूरी तरीके से अपग्रेड करना शामिल है। इसके अलावा फॉरवर्ड एरियाज पर ऑप्टिकल फाइबर केबल बिछाई जाएंगी और कम्युनिकेशन मीडिया के लिए माइक्रोवेव रेडियो और सैटेलाइट्स का इस्तेमाल किया जाएगा। और ये परियोजना किसी भी ऑपरेशन सिनेरियो में एक बेहतरीन सर्वाइवेबिलिटी, रिस्पॉन्सिवनेस और हायर बैंडविड्थ प्रदान करेगी और LAC जैसी अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं पर इसकी मदद से एक बेहतरीन कम्युनिकेशन का नेटवर्क मिल सकेगा। और इस परियोजना की सबसे खास बात यह है कि इसमें स्वदेशीकरण की मात्रा 80% है, यानी कि इसमें जितने भी कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया जाने वाला है उनमें से 80% ऐसे हैं जो भारत में ही स्वदेशी तौर पर बनाए गए हैं। और इनके अलावा एक रिपोर्ट ये भी है कि करीब 10,000 फीट की ऊंचाई पर रोहतांग में बनी रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण अटल टनल का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 3 अक्टूबर को उद्घाटन करेंगे। और जो ये अटल टनल है ये इतनी अधिक ऊंचाई पर बनी दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट टनल है, जिसकी रणनीतिक महत्वता काफ़ी ज़्यादा है। आगे बढ़ने से पहले हमारी कल की क्विज के टॉप 3 विनर्स हैं नीतीश कुमार, सत्य प्रसाद मेहता और उपला यशवंत।
जैसा कि आप सभी को ध्यान होगा कि अभी हाल ही में निर्भय सबसोनिक क्रूज मिसाइल को भी LAC की फॉरवर्ड एरियाज पर डिप्लॉय किया गया है। हालांकि जो निर्भय मिसाइल है वो अभी तक औपचारिक रूप से इंडियन आर्म फोर्सेस की सर्विस में इंडक्ट नहीं हुई है और जो मिसाइल LAC पर तैनात की गई हैं उनको लेकर इस बात की पूरी संभावना जताई गई है कि वो उन लिमिटेड बैच में से हैं जो कि टेस्टिंग के लिए प्रोड्यूस की गई थी। लेकिन अब इस मिसाइल को लेकर एक रिपोर्ट सामने आई है जिसके मुताबिक इंडियन आर्म फोर्सेस की सर्विस में औपचारिक रूप से इंडक्ट किए जाने से पहले अगले महीने इस मिसाइल का 7वां परीक्षण भी आयोजित किया जाएगा। बाकी इसके अलावा अभी हाल ही में इंडियन एयरफोर्स के deputy chief air marshal Sandeep Singh की तरफ से एक बयान सामने आया है जिसमें उनका ये कहना है कि इंडियन एयरफोर्स जो कि फिलहाल वर्तमान समय में घटती हुई फाइटर स्क्वाड्रन की स्ट्रेंथ का सामना कर रही है, लेकिन इसको लेकर उनका कहना है कि एक दशक के अंदर इंडियन एयरफोर्स के पास करीब 37 से 38 फाइटर स्क्वाड्रन्स हो जाएंगी। और उनका ये भी कहना था कि 114 फाइटर्स वाली MMRCA 2.0 deal भी अपनी प्रोसेस में है, जिसमें ये देखा जा रहा है कि जो अभी हाल ही में डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 को जारी किया गया है उसके साथ इस डील को मेक इन इंडिया के फेवर में कैसे बनाया जा सकता है। और ऐसी उम्मीद है कि इंडियन एयरफोर्स जल्द ही इन 114 फाइटर्स वाली डील के लिए भारत सरकार को इनकी एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी के साथ अप्रोच कर सकती है और जिसके बाद ही औपचारिक रूप से इनकी खरीद प्रक्रिया शुरू हो पाएगी। और इंडियन एयरफोर्स इस बात की उम्मीद कर रही है कि एक दशक के अंदर उनके पास 37 से 38 फाइटर स्क्वाड्रन्स हो जाएंगी और इसलिए फिलहाल ये माना गया है कि जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट तेजस वाले वेरिएंट्स हैं उनके इंडक्शन में किसी भी तरह की देरी नहीं की जाएगी। और जबकि फिफ्थ जनरेशन फाइटर AMCA के इंडक्शन को इस दशक के अंत से शुरू करने की योजना बनाई गई है। बाकी इसके अलावा एक रिपोर्ट भारत के प्राइवेट एरोस्पेस सेक्टर से भी है, जहां पे भारत की private startup company Agnikul Cosmos ने अलास्का एरोस्पेस कॉर्पोरेशन के साथ एक मेमोरेंडम ऑफ एग्रीमेंट को साइन किया है, जिसके तहत अग्निकुल कॉस्मोस अपने स्वदेशी अग्निबाण रॉकेट को अमेरिका में स्थित Pacific space port complex Alaska से टेस्ट लॉन्च करेगी। सोशल मीडिया पर हमारे निकम्मे पड़ोसी की तरफ से अब इंडियन आर्मी के खिलाफ सोशल मीडिया पर एक और फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है और ये फेक न्यूज़ खास करके डिपार्टमेंट ऑफ मिलिट्री अफेयर्स के एक senior officer lieutenant general Taranjit Singh के खिलाफ है, जिसमें पाकिस्तान के प्रोपेगेंडा स्पेशलिस्ट की तरफ से एक फेक वीडियो को काफ़ी ज़्यादा शेयर किया जा रहा है और उस वीडियो के साथ ये दावा किया जा रहा है कि इंडियन आर्मी में जो सिख सोल्जर्स हैं उन्होंने बगावत कर ली है और पाकिस्तान की यही फेक वीडियो पाकिस्तान में ही काफ़ी जोर शोर से प्रचारित भी हो रही है। और इस वीडियो में जो बकवास की गई है वो इतने हद तक की गई है कि इसमें यह तक कहा गया है कि इंडियन आर्मी के जो सिख सोल्जर्स हैं उन्होंने पाकिस्तान और चीन के खिलाफ लड़ने से इनकार कर दिया है। और ये भी कहा गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ लॉबिंग करने के आरोप में इंटेलिजेंस एजेंसी ने लेफ्टिनेंट जनरल तरनजीत सिंह को गिरफ्तार कर लिया है। लेकिन आपको बता दें कि ये सारी बातें सरासर गलत हैं, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और इंडियन आर्मी की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी करके ये कहा गया है कि ये जो लेफ्टिनेंट जनरल तरनजीत सिंह को गिरफ्तार किए जाने वाली झूठी खबर फैलाई जा रही है ये पूरी तरीके से गलत है और इस तरह की अफवाहों से बचें। और केवल इंडियन आर्मी की ADGPI handle ही नहीं बल्कि PIB fact के ट्विटर हैंडल ने भी इस फेक न्यूज़ को बस्ट किया है। और असल में जो फेक न्यूज़ फैलाई गई थी वो पाकिस्तान के एक YouTube channel के माध्यम से फैलाई गई थी और जिस निकम्मे पाकिस्तानी प्रोपेगेंडा स्पेशलिस्ट ने ये फेक न्यूज़ फैलाई है उसने शायद ये फेक न्यूज़ फैलाने से पहले इंडियन आर्मी के बारे में अच्छे से नहीं पढ़ा है।
अगर उसने पढ़ा होता तो उसे मालूम होता कि इंडियन आर्मी एक धर्मनिरपेक्ष ऑर्गेनाइजेशन है, जहां पे जाति या धर्म के आधार पर कोई भी काम नहीं किए जाते हैं और इस ऑर्गेनाइजेशन में जो सोल्जर्स अपनी सर्विस देते हैं उनका केवल एक ही धर्म होता है और वो धर्म होता है भारतीयता का। और भारत के सभी सोल्जर्स कास्ट, रिलीजन, जेंडर या फिर क्रीड, इन सभी से हटकर बड़े गर्व के साथ और अपने भारतीय धर्म के साथ इस देश की सुरक्षा करते हैं। बाकी हमारा भी आप सभी से अनुरोध है कि अगर आपको इंडियन आर्म फोर्सेस के खिलाफ इस तरह की कोई भी गलत खबर मिलती है तो इस खबर को कभी भी आगे ना बढ़ाएं और ऑफिशियल अथॉरिटी की स्टेटमेंट आने का इंतजार जरूर करें। और जिन सीनियर ऑफिसर के खिलाफ पाकिस्तान ने फेक न्यूज़ फैलाई थी, आपको बता दें कि उनकी तरफ से भी एक बयान आया है जिसमें उन्होंने साफ साफ कहा है कि जब से चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि CDS की भूमिका को अपॉइंट किया गया है तब से इंडियन आर्म फोर्सेस की तीनों services, operations, logistic, training, support और अन्य चीज़ों में अपने बीच के तालमेल को और बढ़ाने पर अच्छी तरीके से काम कर रही हैं। और एक रिपोर्ट ये भी है कि आज सुबह LOC पर पाकिस्तान की तरफ से एक बार फिर से सीज फायर का उल्लंघन किया गया था। हालांकि पाकिस्तान की इस हरकत का इंडियन आर्मी की तरफ से भी बिल्कुल बराबर जवाब दिया गया है, लेकिन दुख की बात यह है कि पाकिस्तान की इस क्रॉस बॉर्डर फायरिंग में हमारे 2 जवान वीरगति को प्राप्त हुए हैं और जबकि 4 जवान घायल हुए हैं। हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि इन वीर योद्धाओं की आत्मा को शांति मिले। कल के जो हमारे टॉप 3 कमेंट्स हैं वो कुछ इस प्रकार है। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही, और अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख चुके हैं तो इसे लाइक करे बिना कहीं ना जाएं। बाकी इस एपिसोड को लेकर आप अपने सजेशंस और क्वेरीज कमेंट सेक्शन में शेयर कर सकते हैं, और अगर आप उनमें से हैं जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।